हेलो दूस्तो नमस्ते मैं आप सब का स्वागत करती हूं माई शूल फैमिली माई वीवर्स माई सिस्क्राइवर्स काड प्लेस यू दियर आज कभी कच विडियो लेकर आई हूं नो कॉंटेक्स सिचुएशन वालों की एनरजी आपके पार्टनर का मूट कैसा है आपको लेकर अगर आप नो कॉंटेक्स सिचुएशन में हो इस वक्त आपके पार्टनर का मूट कैसा है तो बिलकुर रिलेक्स दहना है आपसे आपके पार्टनर क्यों नहीं बात कर रहे हैं क्यों सिचुएशन हुआ है अगर आप नो कॉंटेक्स सिचुएशन में हो तो आपको लेकर ज no contact situation collective level for viewers के partners की feelings क्या है इविवर्स को ले कर क्या सोच रहे हैं उनका mood कैसा है क्या चाहते हैं इवर्स से अगर no contact situation में हैं तो इंजल प्रीज काइट करें no contact situation इंजल प्रीज काइट करें King of Wands के एनरजी है Six of Cups के एनरजी है देखिए आप दोनों के बीच में प्यार है बट यहाँ पे आपने खुद को बदल लिया है देखिए क्या आप चीरियों की आवाज तो यह आप सबकी Freedom की आवाज है ठीक है आपके साथ Angels and Universe and Spirit Guide है अगर आपने चीरियों की आवाज सुनी तो यहाँ भी आप देख रहो एक Word है तो कुछ वियर्स आपके अंदर काफी बदलाव आया है ठीक है तो कहीं ने कहीं आपकी प्रती Emotions मैं देख पा रही हूँ ठीक है आप से Connect करना चाह रहे हैं हाइट करने लगे हो वो बहुत Confused है ठीक है वो आपसे बात करना चाह रहे है लेकिन साइद उनका दिमाग काम नहीं कर रहा है ठीक है इस परसन का दिमाग काम नहीं कर रहा है क्योंकि अंदर से गुस्सा भी है और कुछ विवर्स आप अपने उपर बदलाव करते हुए नजर आ रहे हो ठीक है देखिए यहाँ पर एक चीज़ दिख रहा है कि उनके मन में आपके लिए Emotion से प्यार है वो आपको अपरोच करना चाहते है लेकिन कहीं नहीं Confusion के साथ डर भी है कि कहीं आप इने Reject न कर दो इनके मन में गुस्ता कुछ जादा ही बढ़ रहा है लेकिन Six of Cups के रर जी है वो आपसे प्यार करते हैं वो आपसे बात करने की कोशिस कर रहे है लेकिन यहाँ Nine Number Important दिख रहा है हो सकता है आने वाले 9 घंटे हो सकते हैं 9 सेकेंड हो सकते हैं या अगले 9 घंटे हो सकते हैं ठीक है तो Nine Number important है Nine of Pentacles, Nine of Cups and Nine of Wands आपके पार्टनर को अपने अंदर कहीं न कहीं उन्हें पीस नहीं मिल रहा है और आपकी जो चाहत है जो इस परसन को लेकर कि जैसे वो आपसे बात करे देखे उनके मन में आपके लिए है कि वो आपको ओफर करे लेकिन कुछ आपके बदलाव भी उनके दिल और दिमाग पर असर कर रहा है इसलिए अभी इस वक्त वो आपसे बात करना चाहते हैं लेकिन दिमाग में बहुत ज़्यादा negativity है गुसा है परशानी है जलेसी है इस टाइब की एनरजी मैं देख पार हूँ लेकिन इस वक्त वो confused है कि वो आपसे बात करे या ना करे क्योंकि कुछ न कुछ आप उनसे हाइट कर रहे हो जिस वज़े से आपके पार्टनर के मन में उनके soul में उनके mind में बहुत ज़्यादा परशानी कह सकते हो stress कह सकते हो ठकावट कह सकते हो और confusion कह सकते हो लेकिन फिर भी इस वक्त वो आप आपको approach करना चाहते हैं offer करना चाह रहे हैं और आपसे connect करना चाहते हैं आपके तरफ बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन देख लिजे what on the deck से आया five of swords की energy ये energy बता रही है कि ये अपने आपको कहीं न कहीं control करें कि गुस्से से भरे हुए हैं और energy में काफी ठकावट है तो no context situation वालो की जो energy है इस वक्त आपके partner आपको लेकर भी confused है वो आपसे बात करना चाह रहे हैं बट फिर भी इनके मन में गुस्सा डर भी है और confusion भी है कि कहीं आप इने reject ना कर दे क्योंकि कुछ viewers हो सकता है कि आप अपने life में आगे बर रहे हो और उनसे चीजें hide करने लगे हो लेकिन फिर भी उनकी wish है कि वो आपसे connect करना चाहते हैं लेकिन फिलाल उनके अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा भड़ा हुआ है लेकिन फिर भी ace of cups है king of wands है आपके लिए emotions है, प्यार है और आपके लिए passionate feel कर रहे हैं आपको approach करना चाहते हैं लेकिन वाडम तडेक से जो cards आ है वो थोड़ा आपके पार्टर को control करते हुए नजर आ रहे हैं तो यहाँ पे Pisces, Cancer, Scorpio की एनरजी Aries, Leo and Sagittarius की एनरजी है Libra, Acris, Gemini की एनरजी है Capricorn, Taurus, Virgo की एनरजी है तो all sign यहाँ पे आ चुके हैं सारे sign है तो इस वक्त आपके partner के एनरजी में प्यार है, emotions है लेकिन सबसे ज़्यादा इनके अंदर गुस्सा है और ठकावट है तो यह है no contact situation वालू की एनरजी आपके partners की वीडियो अच्छी लगे दिये तो like करें, share करें चैनल को subscribe करें, thank you so much God bless you